नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi. एक नए दिन की शुरुआत, मात्र पांच दिवस और शेष हैं जब आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं सीधे गया जी में। लगातार गया जी में हम सात दिन निवास करेंगे, रहेंगे। इन सात दिनों में आप अपने जन्मांक का विश्लेषण करवाने से लेकर के अपने ग्रहों की शांति की भी व्यवस्था कर सकते हैं। अगर आप वहां पर मिलकर कुंडली दिखाने के लिए इच्छुक हैं तो भी हम आपका स्वागत करेंगे। आप गया जी में अगर आ रहे हैं तो आप आइए, इत्मीनान के साथ आइए और आनंद उठाइए। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का, पहले शुरुआत करते हैं ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
आश्विन माह कृष्ण पक्ष चतुर्थी तिथि सुबह दस पच्चीस तक, इसके बाद पंचमी। आज पंचमी का श्राद्ध है। चंद्रमा मेष राशि में, नक्षत्र अश्विनी रहेगा सुबह छह छप्पन तक, इसके बाद भरणी। योग रहेगा व्याघात, तदनुसार दिनांक 14 सितंबर दिन बुधवार। राहु काल दोपहर बारह से लेकर के डेढ़ बजे तक और गुलिक काल सुबह साढ़े दस से लेकर बारह बजे तक। राहु काल में नए और शुभ काम बिल्कुल नहीं किए जाते, लेकिन गुलिक काल में समस्त शुभ काम किए जा सकते हैं। मेष से लेकर मीन तक अब बारी आ गई है जानने की आज के दिव्य भविष्यवाणी की। मेष राशि, पढ़ाई में आज आपका खूब मन लगेगा। शिक्षा की स्थिति को सुधारने में आपका प्रयास सफल होगा। व्यापार को लेकर के आज थोड़ा सा ऊहापोह की स्थिति रहेगी। बिजनेस में कुछ घाटे हो सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। मुश्किलों का हल निकलेगा और प्राइवेट सेक्टर वालों को कुछ बड़े काम भी मिल जाएंगे। सरकारी क्षेत्र में उलझन बढ़ सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के आपको बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन दिव्य रहेगा। पति पत्नी के बीच तालमेल बैठेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ आप पर भारी पड़ रहा है, जिसको लेकर आपको सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज किडनी और आंखों की समस्या आपको परेशान करेगी। क्या उपाय करना चाहिए मेष वालों को? ओ गंगणपतये नमः।
भगवान गणपति का ध्यान करना होगा, क्या नहीं करना है? अपने इरादे, अपने राज किसी को बताने नहीं है। शुभ रंग आसमानी, भाग्य प्रतिशत उनचास, फोर्टी नाइन। वृषभ राशि, बहुत शुभ पढ़ाई रहेगी आपकी, शिक्षा में सुधार होगा, परिस्थितियां आपके अनुसार है। व्यापार अच्छा चलेगा, काम में मजबूती आएगी, मुश्किलों का हल निकलेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल है, कुछ बड़ा करने की चाहत पूरी करेंगे। सरकारी क्षेत्र की स्थिति सुधर रही है, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता जरूर मिलेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ की स्थिति को लेकर के आपको बहुत सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज पेट, आंख और सोल्जर्स में पेन हो सकता है। क्या उपाय करना चाहिए वृषभ वालों को? आज शिव को याद करते हुए शिवालय में जाइए, शिवलिंग पर गौमूत्र चढ़ा दीजिएगा। क्या नहीं करना है? अपने विचार, अपने राज किसी से शेयर नहीं करने हैं। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। मिथुन राशि, पढ़ाई बहुत अनुकूल है, शिक्षा में सुधार होगा, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार पैसा फंसा देगा आज, रिस्क नहीं लेना है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत मजबूती भरा रहेगा, मुश्किलों का हल निकलेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार हो रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए फेवर करेगा। दाम्पत्य जीवन में स्थितियां आपके पक्ष में हैं, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में आज विवाद की स्थिति आ रही है, हो सकता है कि बाहरी तत्व का हस्तक्षेप ज़्यादा परेशान करे। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो पेट, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है? प्रयोग के तौर पर आज अपने कंठ पर हल्दी का तिलक लगाना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? मिथुन वालों को अपने राज किसी को बताने नहीं है। बादामी रंग शुभ है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य है। कर्क राशि, पढ़ाई की स्थिति आपके अनुसार चल रही है, शिक्षा में हर प्रकार की शुभता है। व्यापार आपको बहुत अनुकूल रहेगा, बिजनेस में लाभ होगा, दिव्यता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए शुभ स्थिति में है। प्राइवेट सेक्टर वालों को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में आज मानसिक तनाव बढ़ेगा, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए थोड़ा सा तनाव देगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ की स्थिति को लेकर के आज आपको सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में लीवर, पेट और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज?
हल्दी का तिलक अपने कंठ पर लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत सड़सठ, सिक्सटी सेवन। सिंह राशि, बहुत शुभ सोच है आपकी, पढ़ाई अच्छी है, व्यापार अच्छा है, बिजनेस को लेकर के कुछ आगे बढ़ेंगे आप। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा, अवसर अच्छे मिलेंगे। सरकारी क्षेत्र को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, यहाँ पर मुश्किलें आ सकती हैं। एक दूसरे के प्रति अविश्वास पैदा होगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज डाइजेशन की दिक्कत, बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए सिंह राशि वालों को? उपाय के तौर पर आज शहद अपने कंठ पर लगाकर तीन बार ओम शुम शुक्राय नमः का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? चंचलता नहीं दिखानी है। स्लेटी रंग शुभ है, तिरसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कन्या राशि, पढ़ाई में पूर्णता है, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार अच्छा चलेगा, अवसर बड़े मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल रहेगा। आज मानसिक शांति मिलेगी, नई नौकरी की संभावना है। सरकारी क्षेत्र वालों को कुछ मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा, चिंताएं बढ़ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीत रहा है। और लव लाइफ को लेकर के अगर देखा जाए तो आज असमंजस की स्थिति रहेगी। इस पार या उस पार को लेकर के आप परेशान हो सकते हो। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कन्या है? कन्या राशि वालों को किसी जरूरतमंद को हरी सब्जी का दान करना शुभ होगा। भूरा रंग शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, पढ़ाई अच्छी चलेगी, शिक्षा में सुधार होगा, अवसर बड़े मिलेंगे। व्यापार की स्थिति में अपने आप सुधार आ रहा है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा। लव लाइफ को लेकर के आप जितना शुभ सोचेंगे उतना ही अच्छा है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और बैक की प्रॉब्लम दिखाई देती है। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि तुला है?
आज का दिन किसी जरूरतमंद को चने की दाल का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज अपने राज किसी को बताने नहीं है। शुभ रंग केसरिया, भाग्य प्रतिशत इकसठ। वृश्चिक राशि, काम में मन लगेगा, शिक्षा पूर्ण होगा, किसी तरह की रुकावट नहीं है। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में हर प्रकार की शुभता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र में कुछ नुकसान हो सकता है, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहिएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, सपोर्ट मिलेगा। आज विवाह की चर्चा लव लाइफ वालों को कर लेना चाहिए। आज का दिन लव लाइफ वालों के लिए बहुत अनुकूल रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो वृश्चिक वालों को कहीं ना कहीं आज माइग्रेन और किडनी की समस्या दर्शाता है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृश्चिक है? वृश्चिक राशि वालों को किसी जरूरतमंद को कुछ खाने के लिए देना होगा। क्या नहीं करना है? लंबी यात्रा अवॉइड करना है। बैंगनी रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनु राशि, दिन बहुत अच्छा रहेगा, पढ़ाई दिव्य रहेगी, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। व्यापार अनुकूल रहेगा, बिजनेस में आई बाधाएं दूर होंगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा है, अवसर बढ़े देगा। सरकारी क्षेत्र में स्थितियां थोड़ी सी पलट रही हैं, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहना है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, अचानक से कुछ समस्याएं आ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट और बैक की प्रॉब्लम आज रहेगी। क्या उपाय करना है? आज जरूरतमंद को सब्जी अथवा दवा का दान करना है। क्या नहीं करना है? चंचलता नहीं दिखानी है। नीला रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, दिन बहुत अनुकूल है, पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी, शिक्षा में सुधार है। व्यापार की स्थिति आज थोड़ी सी टफ है, बिजनेस को लेकर आज सजग रहना है। प्राइवेट सेक्टर अनुकूल रहेगा, मुश्किलों का हल निकलेगा। सरकारी क्षेत्र आपके लिए आज परेशानी का कारण बन सकता है, गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के साथ अच्छा तालमेल बिठा लेंगे, अवसर अच्छे मिलेंगे। लव लाइफ की स्थिति को लेकर सजग रहिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए मकर राशि वालों को आज? अगर आपकी राशि मकर है तो आज अपने हाथों से छोटे बच्चे को कच्चा दूध दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है?
मानसिक तनाव नहीं लेना है। शुभ रंग बादामी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। कुंभ राशि, दिनांक 14 सितंबर। पढ़ाई में तो आज टॉप करेंगे आप। शिक्षा आपके लिए बहुत अनुकूल है और मुश्किलों का हल है। व्यापार में रिस्क लेना भारी पड़ेगा। बिजनेस की स्थिति को सुधारना होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कहीं से भी ठीक नहीं दिखाई देता। सरकारी क्षेत्र आप पर आज मेहरबान है। गवर्नमेंट सेक्टर गजब है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बैठेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ की स्थिति को लेकर के आप जितना बेहतर कर सकते हैं उतना ही बेहतर रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज दांतों की समस्या हो सकती है, कंधे में प्रॉब्लम और आंखों की समस्या रहेगी। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है? कुंभ राशि वालों को अपने कंठ पर लाल चंदन का तिलक देना है आज। क्या नहीं करना है? बड़ों को जवाब नहीं देना। लाल रंग शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन, पढ़ाई बहुत अच्छी है, शिक्षा में हर हाल में सुधार है। व्यापार की स्थिति को लेकर सजग रहिएगा, यहाँ पर मामला हाथ से बाहर जाएगा। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज नुकसान दे सकता है, चिंताएं बढ़ रही हैं। सरकारी क्षेत्र में सुधार होगा। गवर्नमेंट सेक्टर आप पर आज बहुत शुभ स्थिति में है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीत रहा है। ससुराल से रिश्ते को मधुर करने के प्रयास सफल होंगे। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, मुश्किलों का हल निकलेगा। स्वास्थ्य के मामले में लीवर, आंख और बैक की प्रॉब्लम दिखाई देती है। क्या प्रयोग करना है अगर आपकी राशि मीन है? मीन राशि वालों को आज सफ़ेद वस्त्र धारण करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? मायूस नहीं होना है। शुभ रंग सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत उनहत्तर, सिक्सटी नाइन। तो भैया मीन तक का भविष्यवाणी तो आपने सुन ही लिया है। अब ये भी सुन लीजिए कि आज कैसे दिन बेहतर किया जा सकता है। बात करेंगे आज के भाग्याक्षर की। मेष स अक्षर वृषभ भा, मिथुन झ अक्षर कर्क था, सिंह ग अक्षर कन्या प, तुला त अक्षर वृश्चिक हा, धनु ब अक्षर मकर खा, कुंभ हा अक्षर मीन वा। आज की सक्सेस की तीन बार सांस छोड़ते हुए ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करिए। जिसका आज शुभ जन्मदिन है, पहले तो उनको शुभकामनाएं, 14 सितंबर मुबारक हो। इसके बाद अब हम बात कर लेते हैं आज के प्रयोग की। एक गौदान करना है और दो लोगों को भोजन कराना है। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, तीन लोगों को जल का दान करके दो बच्चों की शिक्षा में मदद कर दीजिए।
तो मुलाकात कर सकते हैं सत्रह तक अभी GHAZIABAD में, इसके बाद 19 तारीख से गया जी में हम आपकी सेवा में उपस्थित रहेंगे। मिलना चाहते हैं तो जो नंबर कार्यालय के चल रहे हैं, किसी भी नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप तुरंत कर सकते हैं। मित्रों, पश्चिमेश्वर शनिधाम आपकी बाट जोहता रहता है कि आज आप कुछ न कुछ अंशदान करेंगे और 10 करोड़ इकट्ठा करना है जमीन के लिए। पाँच तक हो गया है, पाँच और इकट्ठा करना है। जिसके जिसके पास कार्ड पहुंच गया वो लोग मेहनत कर रहे हैं, किट पहुंच गया वो लोग मेहनत कर रहे हैं। जिसको नहीं मिला उसके पास जा रहा, लेकिन मेहनत आप करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप पश्चिमेश्वर शनिधाम से जरूर जोड़िए। धन्यवाद, अपना बहुत ख्याल रखें, हमें अनुमति दीजिएगा। नमस्कार।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।